नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल पर स्वागत है यहाँ पर हम Ancient and Medieval इंडिया यह जो किताब है पुनम दलाल दहिया मैंडम ने लिखा हुआ इस किताब की डिटेल समरी देख रहे हैं जिसमें हम चाप्टर नमबर सेकंड जो है हडपा सब्बेता इस चाप्टर का दस्वा पाड आज की इस वीडियो में देखने वाले है और हाँ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे देगे बेल आइकोन को वे क्लिक करके आप सारी नोटिफिकेशन जो है आप तक पहुच जाएगे पिछले वीडियो में हमने हडपा, महँच दरो, लोठर, काली बंगन इस उत्खरान सतल के बारे में देखा था आज की इस वीडियो में हम चन्नुदरो के बारे में देखने वाले है सबसे पहले तो मैप पे चन्नुदरो का लोकेशन यहाँ पे देख लेते यहाँ पे आप देख सकते हो पिछली बार जो हमने देखा था हडपा उसके थोड़ा नीचे जो है वो महंजदरो है और महंजदरो के नीचे है चन्नुदरो ठीक है तो अब तक हमने हडपा देखा है महंजदरो देखा है यहाँ पे काली बंगन जो राजस्तान में है वो भी ये गुजरात का लोथल देखा है ठीक है और लोथल के बाद में हम आज देखने वाले है चन्नुदरू ठीक है चन्नुदरू पाकिस्तान में ही है पाकिस्तान के सिंध प्रांद में है और समुंदर के पास में ही ये पड़ता है ये जो चन्नुदरू है ये सिंधू नदी के क सिंद एरिया में स्थी थे और सिंदु नदी के किनारे पे ये शहर जो हो बसा हुआ है 1931 में एंजी मुजुमदार और इमैके द्वारा इसका उत्खनन जो हो उसके शुरुवात हुई थी जब चन्नु दर्व में इसका उत्खनन शुरू हो गया था तब इसमें हडपा पुर्व और विकसित हडपा दोनों सब्वेदा के आउशेश इस जगापे मिले थे यहां के उत्खनन में हमें चन्नु दर्व में मोती बनाने का कारखना मिला है और साथ में हमें बहुत सारे मोती, मोहरे और गहने मिले है यहां के जो निवासी थे वो कुशल उत्कुरुष्ट ऐसे शिल्पकार थे जैसे कि हमें वहां पे जो शिल्प मिले है अलग-अलग उत्कुरुष्ट क्वालिटी के शिल्प जो है यहां से मिले है तो उस जिस से हम यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ के निवासी जो है वो कुशल शिल्पकार थे और एक important बाट यहाँ की है कि यहाँ के यहाँ पर दिवारों से घिरावा कोई धाचा नहीं मिला है और सबसे बड़ी विशेषता चन्नुदरों की यह है कि यह हडपासबवैता का एक मात्र ऐसा शहर है कि जहाँ पर गड़ी नहीं मिली है इसके अलावा हमें यहाँ पर मानोबली के प्रमान भी मिले है चन्नुदरों में हमें चार पईया काड़ी का मॉडल मिला है साथ ही हमें यहाँ पे तामबे से बने चद्दार रत का मॉडल मिला है ऐसा रत मिला है कि जो तामबे से बना था और उसके उपर एक चद्दा ऐसा एक मॉडल हमें चन्नुदरो में पाया जाता है इसलिए हम कहते हैं कि यहां के जो निवासी थे वो कुषल शिलपकार थे यह थी चन्नुदरो की कुछ विशेशता आए और हमने यहां पे उसका लोकेशन देखा है अब हम देखेंगे रंगपूर के बारे में रंगपूर रंगपूर जो है यहां पे गुजरात में लोथल के एक बार देख लेते हडपा उपर महुंजदरो चन्नुदरो यहां पर काली बंगन राजस्तान में ठीक है लोथल है गुजरात में रंगपूर है धोली विरा है देशलपूर है तो एक एक करके हम सारे लोकेशन की कुछ डिटेल्स विशेशताय देखेंगे अब हम देखेंग के किनारे पे बसा हुआ था इसके जो खोज करता है वह है MS वत्स जिनोंने 1931 में इसकी खोज की थी और SR राव इनोंने 1903 और 1904 में इसकी और खुदाई की थी यहां पे भी हमें उत्खनन करते समय हडपा पूर्व और विकसित हडपा संस्कूरूती के अउशेश जो है वो म मिले है तो यह थी रंगपूर की कुछ विशेशता है यहां पे किताब में जितनी इंफॉर्मेशन है उतनी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ठीक है इसके ज़्यादा कुछ डिटेल यहां पे नहीं लिखा हुआ है रंगपूर के बारे में यह जो लेक्चर सीरीज है यह यहां पे आप मैप में देख सकते हो यहां पे काली बंगन है जो की राजस्तान में है और उसके बाजू में बनावली है बनावली यह हरियाना में आता है यहां पे इसका लोकेशन है गूगल अपने मैप में तो उसको आप याद रखना हरियाना में आता है बनावली ठीक है यह जो नगर है बनावली वो हरियाना में आता है और रंगोर नदी के किनारे पे यह जो नगर है वो स्थी थे वो बसा हुआ पर वसा हुआ था कुनसे नदी के किनारे पे तो रंगोरी नदी के किनारे पे 1973 में आरियस बिश्ट द्वारा बनावली की खोच जो है वो की गई थी उत्खनन करते समय हमें यहाँ पे हडपा पूरुव विकसित हडपा और उत्तर हडपा सब्वेता के इस संस्कृती के अउशेश यहाँ पे मिले हैं और उत्खनन में हमें मिट्टी के बरतन जो की हडपा सब्वेता के हैं वैसे मिट्टी के बरतन भी मिले हैं इसके अलावा सेल खड़ी से बने वए मोरे जो है वो भी हमें उत्खनन में यहाँ पे मिली है और एक इंपोर्टन बाट यहाँ पे यह है कि यहाँ पे हमें एक हलका मौडल मिला है जो की मिट्टी से बना हुआ है ठीक है हल का मौडल कहा पर मिला है हमें तो बनावली में मिला है एक्जाम की दुरुष्टी से important point है कि हल का मौडल मिला है हमें बनावली से जो की मिट्टी से बनावा हुआ था इसके अलाबा और एक important point यहाँ पर यह है कि यह जो मोहरे थी जो की सेल खेड़ी से बने हुई थी यह मोहरे जो है वो शहर के सिर्फ निचले एरिया से ही हमें मिली है जो गड़ी का एरिया था वहाँ पर हमें कोई मोहर जो है वो नहीं मिली सिर्फ निचले शहर के हिस्ते से ही हमें मोहरे जो है वो यहाँ पर मिली है बनावाली के बाद हम अगले स्लाइट में देखने बारे है आलमगिरपूर के बारे में आलमगिरपूर सबसे पहले तो इसकी location यहाँ पर लेते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे है आलमगिरपूर जो की उत्तर प्रदेश में आता है उत्तर प्रदेश का मेरट चुजिला है उसमें आलमगिरपूर यहाँ पे स्थीत है ठीक है तो हमने जो अभी काली बंगन देखा था बनावली देखा था राखीगड़ और राखेगड़ी के बाजू में है आलमगिरपूर यहाँ पे ठीक है तो इसकी लोकेशन हमें याद रखनी है तो जैसे कि हमने यहाँ पे देखा कि यह जो आलमगिरपूर है यह उत्तर प्रदेश के मेरट के पास में स्थित है और इंपोर्टन बात कि यह जो है आलमगिरप करते समय उत्तर हडपा संस्कृति के यहाँ पे कुछ अउशेश हमें जो है वो मिले है इसके अलावा कठोत और नान पर हमें कपड़े की चाप जो है वो भी मिली है यहाँ पे और हमें यहाँ पे मिट्टी के बरतन भी मिले है जो की उत्तर हडपा संस्कृति के मिट्टी के ब यहाँ पे हमें मोहंजदरो और चन्नुदरो जो कि पाकिस्तान में है उनके दोनों के बीच में आपको कोड़ डीजी यह उत्खनन स्थले दिखाई देगा कोड़ डीजी जो कि पाकिस्तान के सिंध एरिया में आता है ठीक है तो इसकी लोकेशन देख लो एक बार फिर से मोहं में अगए बसा ठीक है तो यहाँ पर कोड़ डीजे में उत्खरंत करते समय हमें हडव पूर्वत अउसे जो है वह मिले है यहbahnे कोड़नी dreaming हडप़ पूरव और उत्तर हडप़ के संस्कूर्पि के बीच की परिवर्थन शील ऐसी ये संस्कृति थी कुनसी तो Code DG संस्कृति जो है Code DG जो स्थल है वहाँ परिवर्थन शील संस्कृति पाई जाती थी जो की हडपा पुर्वा और उत्तर हडपा के बीच में थी और इसके अलावा important point ये है कि कोट डीजी में गेंडे के वास्तविक अउशेश जो है वो मिले है इसके अलावा जांगर संस्कृति के जो उत्तर हडपा संस्कृति थी इसके अउशेश भी मिले है और अगने वेदिया के अउशेश भी यहाँ पर हमें कोट डीजी में दिखाई देते हैं आज के इस वीडियो में बस इतना ही आज हमने चन्नुदरू के बारे में जाना है उसके बाद में हमने रंगपूर, बनावली, अलमगिरपूर, कोट डीजी इन सारे उत्खननस्तरों के बारे में डेटेल में जानकारी हासिल की है जो की किताब में दी गई थी ठीक है तो अग पेश्टे सबसे कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे उससे क्या होगा कि आपको नई नई जो वीडियो आएंगे उसके नोटिफिकेशन मिलेगी और यह जो वीडियो है जो चैनल है नए लोगों तक भी पहुचेगा तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर थेंक यू